D Aarti kitchen में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए आज हम बनाते हैं अपने किचन में करेले का भरवा। ये है दो के जी करेला, इसको मैं अच्छे से साफ़ कर लूँगी। कुकर में डालकर इसको मैं एक सीटी लगा लूँगी। इसमें पानी थोड़ी सी डालनी है और एक सीटी लग चुका है, इसको फ्लेम से मैं उतार दी। यह काली मिर्च एक चम्मच, जीरा दो चम्मच, पाँच चम्मच सरसों और चार फुट लहसुन, दो लाल मिर्च, सभी को मैं पीस लूँगी कुछ इस तरह। कढ़ाई में मैं रख दी चूल्हे पर और सरसों का मैं तेल डाल दूँगी। तेल गरम हो चुका है, ये फ़ौरन आधा चम्मच जीरा और एक लाल मिर्च और तीन चार तेज़पत्ता सभी को अच्छे से फ्राई कर लूँगी। जो मैं मसाला पीस कर रखी थी सभी को डाल दूँगी और दो मिनट तक इसको चला लूँगी कुछ इस तरह। और ये जो करेला था मेरा ठंडा हो चुका है तो सभी बीज को मैं इस तरह निकाल लूँगी करेले के अंदर से। और ये बीज को फेंकनी नहीं है, फिर इसका पेस्ट बना लेनी है और जो टाइट बीज है उसको छोड़ देना है। और ये है तीन प्याज छोटे साइज़ का, इसको काट कर मैं बीज के साथ भी इसको भी पीस लूँगी। इससे काफ़ी टेस्टी मसाला बनती है करेले वाली और इससे तीखा भी नहीं लगता है करेला। और जो पेस्ट में बनाई बीज और प्याज का, इसको भी मैं डाल दूँगी। डालकर इसको मैं 10 मिनट तक फ्राई कर लूँगी। एक चम्मच हल्दी पाउडर और इस तरह आप मसाला को लगातार चलाते रहिएगा, नहीं तो चिपकने लगता है मसाला। और ये देखिए मेरा मसाला रेडी हो चुका है। तो इसमें मैं दो नींबू का रस डाल दी हूँ। आप चाहे तो आमचूर पाउडर या आम का अचार भी डाल सकती हैं। स्वाद अनुसार नमक डालिए और इस तरह मैं और पाँच मिनट इसको पका लूँगी, क्योंकि मसाला ज़रूरी है अच्छे से फ्राई होना, तो इससे काफ़ी टेस्टी बनेगी भरवे करेले वाली। और अपने घर में ज़रूर इस तरह ट्राई कीजिए। और मैं, मेरे मसाले अच्छे से फ्राई हो चुका है, इसका फ्लेम मैं बंद कर दूँगी और ठंडा होने दूँगी। ठंडा हो चुका है और जो करेला मैं बॉईल करके रखी थी, सभी करेला के अंदर मसाला को इस तरह मैं भर लूँगी। काफ़ी टेस्टी बनती है और इस तरह बनाएँगी तो तीखा भी नहीं लगता है करेला। सभी में अच्छे से मसाला भर चुका है और फ्लेम तेल भी गर्म हो चुका है तो सभी को मैं डालकर एक एक करके मैं अच्छे से फ्राई कर लूँगी और आप इसको मीडियम फ्लेम पर फ्राई करें, इससे काफ़ी टेस्टी बनेगी। और देखिए काफ़ी अच्छा मेरा भरवे रेडी हुआ है। और आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो please like and subscribe. Thank you watching my video.